तो आज हम बनाने वाले हैं टमाटर का चटपटा स्पेशल पराठा। उसके लिए हमने यहाँ पर डेढ़ कप गेहूँ का आटा ले लिया है। आटा हमें यहाँ पर छान कर लेना है और इसमें ही साथ में ऐड कर देंगे हम स्वाद अनुसार नमक और साथ में हम यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच यहाँ पर भरकर देसी घी की। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल या फिर बटर को मेल्ट कर कर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका सेमी डो लगा लेंगे, यानी कि सेमी डो का मतलब ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा हार्ड। तो चलिए आटा लगकर हमारा यहाँ पर तैयार हो गया है। अब इसको थोड़ा सा हम रख देंगे रेस्ट पे, जिससे आटा जो है हमारा थोड़ा सा स्मूथ हो जाए और ये सेट हो जाए। तो इतने हम इसे रखेंगे रेस्ट पे, कर लेते हैं अब एक छोटी सी तैयारी। इस तैयारी के लिए सबसे पहले गैस पर हम एक पैन या कढ़ाई चढ़ाएँगे, दो चम्मच तेल डालेंगे, साथ में आधा चम्मच खड़ा जीरा यानी कच्चा जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच खड़ी सौंफ डालेंगे, साथ में एक चुटकी डालेंगे अजवाइन। तीनों चीज़ों को डाल के अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे हम ग्रेट किया हुआ अदरक, या आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं अगर आप लहसुन खाते हैं। साथ में दो हरी मिर्ची डाली है बारीक कट कर कर। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें एक प्याज डालेंगे, मीडियम साइज़ का प्याज है जिसको बारीक बारीक हमने चॉप कर लिया है। प्याज को हमें यहाँ पर हल्का सा कलर चेंज करना है और उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक डालने से प्याज जो है जल्दी से कलर भी चेंज कर लेगा और जल्दी से गल भी जाएगा। अब इसमें इस स्टेज पर ऐड कर रहे हैं हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिनको मैंने यहाँ पर ज़्यादा छोटा नहीं थोड़ा मोटा ही काटा है। आधे चम्मच डालेंगे इसमें हम कश्मीरी मिर्च या फिर कह सकते हैं मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच ही डालेंगे गरम मसाला। ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डाल देंगे ना तो इस मसाले में जान पड़ जाएगी, अगर है तो ज़रूर से डालें। अब यहाँ पर टमाटर को हमें गलाना है। नमक हम ऑलरेडी पहले ही प्याज के साथ डाल चुके हैं, तो टमाटर का जो छिलका है बहुत आसानी से पक जाएगा। तो इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर कुछ देर के लिए पका लेंगे। बीच में एक से दो बार मैंने इसको अच्छे से अल्टा पल्टी कर दी है मसाले को, और जैसे कि आप देख सकते हैं टमाटर हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है और ये टमाटर मसाला बनकर रेडी हो गया है। तो इस स्टेज पर हम डाल रहे हैं अब यहाँ पर धनिया पत्ती। धनिया पत्ती का फ्लेवर भी तो आना ज़रूरी है। अब साथ में डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है यहाँ पर बेसन। तो हम यहाँ पर दो चम्मच बेसन की डाल रहे हैं, नॉर्मल वाली चम्मच है, और इसको इसके साथ हम अच्छे से मिक्स दे देंगे, क्योंकि जो टमाटर होता है वो थोड़ा लिक्विड ही होता है। बेसन डालने से टेस्ट तो आएगा ही, साथ में जो हमारी स्टफिंग है वो अच्छे से सूखी सूखी बनेगी। तो चलिए मसाला बनकर हमारा अब तैयार है। इसे अब नीचे उतार लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने देते हैं। इतने हम आटे को देख लेते हैं। आटे को थोड़ा सा और अच्छे से यहाँ पर स्मूथ कर लेंगे। ऑलरेडी ये बहुत अच्छे से सेट हो चुका है जितने टाइम में हमने मसाला बनाया। तो इसमें से अब हम पेड़ा ले लेंगे। नॉर्मल जितना हम पराठे के लिए लेते हैं ना या रोटी के लिए, उससे थोड़ा ही हमें यहाँ पर बड़ा पेड़ा लेना है। और इसको आटा लगाकर अब हम नॉर्मल जैसे पराठे बनाने के लिए रोटी बेलते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसे थोड़ा सा बेल लेंगे।
अब जो मसाला है उसको बीच में इस तरीके से हम यहाँ पर रख देंगे। तो एक चम्मच भरा है मैंने और अब इस तरीके से इसे हम यहाँ पर फोल्ड कर देंगे, यानी इसको हम इस तरीके से पैक कर देंगे। और इसे ऊपर से इस तरीके से थोड़ा घुमाते हुए जो एक्स्ट्रा आटा हमारा ऊपर निकल आया उसको हम निकाल देंगे। और बस इस तरीके से इसमें थोड़ा सा और दोबारा से गेहूँ का आटा लगाते हुए अब इसको हम यहाँ पर बेल लेंगे। तो यहाँ पर बेलते समय बस ये ध्यान रखिए कि इसको चारों तरफ से अच्छे से एक बराबर बेलना है, जो मसाला है वो अच्छे से हमारा पराठे में फैल जाए। एक बराबर मसाला होगा जब भी पराठे में टेस्ट आएगा। तो बस अब तवे पर इस पराठे को डालकर हम इस तरीके से जब एक साइड से थोड़ा सा कलर चेंज कर ले पलट देंगे और ऊपर से लगा लेंगे हम यहाँ पर रिफाइंड तेल, घी या जो भी आप इस्तेमाल करते हैं पराठा बनाने के लिए वो आप यहाँ पर लगा लीजिए। और दूसरी साइड से भी हम इसे सेकते हुए दूसरी साइड भी अच्छे से हम यहाँ पर घी लगा देंगे। तो मैंने यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल किया है, इससे जो पराठे हैं वो थोड़ा हेल्दी भी बनते हैं। आप चाहें यहाँ पर कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर दोनों तरफ से हमने घी लगा दिया है और अलट पलट कर हमें इसे सेक लेना है। सेकते समय ये ध्यान रखिए कि हमें जो स्पैचुला है वो ज़्यादा नहीं दबाना है, नहीं तो हमारा जो पराठा है वो फूलेगा नहीं और ना तो वो सॉफ्ट बनेगा, क्योंकि स्पैचुला से दबा देंगे तो वो क्रिस्प हो जाएगा, ज़्यादा सिक जाएगा। तो ये देखिए अलट पलट कर हमने दोनों साइड से पराठे को बना लिया है और चटपटा टेस्टी टमाटर और प्याज का पराठा बनकर हमारा रेडी हो गया है। और ये देखिए इसका फाइनल लुक। आप इसको ऊपर बटर या घी रखकर भी खा सकते हैं या सिंपल अचार के साथ भी खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगने वाला है। तो जब भी कुछ अलग डिफरेंट सा खाने का मन करे तो आप ये टमाटर का पराठा बनाकर एक बार ज़रूर खाएं। और ये देखिए टमाटर की जो फीलिंग है एक बराबर सारे पराठे में फैली हुई है। तो आपको ये पराठे की recipe कैसे लगी कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई recipe के साथ। Thanks for watching. चटपटा स्पेशल पराठा, उसके लिए हमने यहाँ पर डेढ़ कप गेहूं का आटा ले लिया है। आटा हमें यहाँ पर छान कर लेना है और इसमें ही साथ में ऐड कर देंगे हम स्वाद अनुसार नमक और साथ में हम यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच यहाँ पर भरकर देसी घी की। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल या फिर बटर को मेल्ट कर कर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका सेमी डो लगा लेंगे, यानी कि सेमी डो का मतलब ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा हार्ड। तो चलिए आटा लगकर हमारा यहाँ पर तैयार हो गया है। अब इसको थोड़ा सा हम रख देंगे रेस्ट पे, जिससे आटा जो है हमारा थोड़ा सा स्मूथ हो जाए और ये सेट हो जाए। तो इतने हम इसे रखेंगे रेस्ट पे। कर लेते हैं अब एक छोटी सी तैयारी। इस तैयारी के लिए सबसे पहले गैस पर हम एक पैन या कढ़ाई चढ़ाएंगे, दो चम्मच तेल डालेंगे, साथ में आधा चम्मच खड़ा जीरा यानी कच्चा जीरा डालेंगे, एक चौथाई चम्मच खड़ी सौंफ डालेंगे, साथ में एक चुटकी डालेंगे अजवाइन। तीनों चीज़ों को डाल के अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे हम ग्रेट किया हुआ अदरक, या आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं अगर आप लहसुन खाते हैं। साथ में दो हरी मिर्ची डाली है बारीक कट कर कर। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें एक प्याज डालेंगे, मीडियम साइज़ का प्याज है जिसको बारीक बारीक हमने चॉप कर लिया है।
प्याज को हमें यहाँ पर हल्का सा कलर चेंज करना है और उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। नमक डालने से प्याज जो है जल्दी से कलर भी चेंज कर लेगा और जल्दी से गल भी जाएगा। अब इसमें इस स्टेज पर ऐड कर रहे हैं हम दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिनको मैंने यहाँ पर ज़्यादा छोटा नहीं, थोड़ा मोटा ही काटा है। आधे चम्मच डालेंगे इसमें हम कश्मीरी मिर्च या फिर कह सकते हैं मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे अमचूर पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच ही डालेंगे गरम मसाला। ऊपर से डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डाल देंगे ना तो इस मसाले में जान पड़ जाएगी, अगर है तो ज़रूर से डालें। अब यहाँ पर टमाटर को हमें गलाना है। नमक हम ऑलरेडी पहले ही प्याज के साथ डाल चुके हैं, तो टमाटर का जो छिलका है बहुत आसानी से पक जाएगा। तो इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर कुछ देर के लिए पका लेंगे। बीच में एक से दो बार मैंने इसको अच्छे से अल्टा पल्टी कर दी है मसाले को, और जैसे कि आप देख सकते हैं टमाटर हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है और ये टमाटर मसाला बनकर रेडी हो गया है। तो इस स्टेज पर हम डाल रहे हैं अब यहाँ पर धनिया पत्ती। धनिया पत्ती का फ्लेवर भी तो आना ज़रूरी है। अब साथ में डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है यहाँ पर बेसन। तो हम यहाँ पर दो चम्मच बेसन की डाल रहे हैं, नॉर्मल वाली चम्मच है, और इसको इसके साथ हम अच्छे से मिक्स दे देंगे, क्योंकि जो टमाटर होता है वो थोड़ा लिक्विड ही होता है। बेसन डालने से टेस्ट तो आएगा ही, साथ में जो हमारी स्टफिंग है वो अच्छे से सूखी सूखी बनेगी। तो चलिए मसाला बनकर हमारा अब तैयार है। इसे अब नीचे उतार लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने देते हैं। इतने हम आटे को देख लेते हैं। आटे को थोड़ा सा और अच्छे से यहाँ पर स्मूथ कर लेंगे। ऑलरेडी ये बहुत अच्छे से सेट हो चुका है जितने टाइम में हमने मसाला बनाया। तो इसमें से अब हम पेड़ा ले लेंगे। नॉर्मल जितना हम पराठे के लिए लेते हैं ना या रोटी के लिए, उससे थोड़ा ही हमें यहाँ पर बड़ा पेड़ा लेना है। और इसको आटा लगाकर अब हम नॉर्मल जैसे पराठे बनाने के लिए रोटी बेलते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से इसे थोड़ा सा बेल लेंगे। अब जो मसाला है उसको बीच में इस तरीके से हम यहाँ पर रख देंगे। तो एक चम्मच भरा है मैंने, और अब इस तरीके से इसे हम यहाँ पर फोल्ड कर देंगे, यानी इसको हम इस तरीके से पैक कर देंगे। और इसे ऊपर से इस तरीके से थोड़ा घुमाते हुए जो एक्स्ट्रा आटा हमारा ऊपर निकल आया उसको हम निकाल देंगे। और बस इस तरीके से इसमें थोड़ा सा और दोबारा से गेहूँ का आटा लगाते हुए अब इसको हम यहाँ पर बेल लेंगे। तो यहाँ पर बेलते समय बस ये ध्यान रखिए कि इसको चारों तरफ से अच्छे से एक बराबर बेलना है, जो मसाला है वो अच्छे से हमारा पराठे में फैल जाए। एक बराबर मसाला होगा जब ही पराठे में टेस्ट आएगा। तो बस अब तवे पर इस पराठे को डालकर हम इस तरीके से जब एक साइड से थोड़ा सा कलर चेंज कर ले पलट देंगे, वो ऊपर से लगा लेंगे हम यहाँ पर रिफाइंड तेल, घी या जो भी आप इस्तेमाल करते हैं पराठा बनाने के लिए वो आप यहाँ पर लगा लीजिए। और दूसरी साइड से भी हम इसे सेकते हुए दूसरी साइड भी अच्छे से हम यहाँ पर घी लगा देंगे। तो मैंने यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल किया है, इससे जो पराठे हैं वो थोड़ा हेल्दी भी बनते हैं। आप चाहें यहाँ पर कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर दोनों तरफ से हमने घी लगा दिया है और अलट पलट कर हमें इसे सेक लेना है।
सेकते समय ये ध्यान रखिए कि हमें जो स्पैचुला है वो ज़्यादा नहीं दबाना है, नहीं तो हमारा जो पराठा है वो फूलेगा नहीं और ना तो वो सॉफ्ट बनेगा, क्योंकि स्पैचुला से दबा देंगे तो वो क्रिस्प हो जाएगा, ज़्यादा सिक जाएगा। तो ये देखिए अलट पलट कर हमने दोनों साइड से पराठे को बना लिया है और चटपटा टेस्टी टमाटर और प्याज का पराठा बनकर हमारा रेडी हो गया है। और ये देखिए इसका फाइनल लुक। आप इसको ऊपर बटर या घी रखकर भी खा सकते हैं या सिंपल अचार के साथ भी खाएंगे ना तो बहुत टेस्टी लगने वाला है। तो जब भी कुछ अलग डिफरेंट सा खाने का मन करे तो आप ये टमाटर का पराठा बनाकर एक बार ज़रूर खाएं। और ये देखिए टमाटर की जो फीलिंग है एक बराबर सारे पराठे में फैली हुई है। तो आपको ये पराठे की recipe कैसे लगी कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।